नमस्कार दोस्तों, english portal में आपका बहुत बहुत स्वागत है। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम singular compound noun को प्लूरल बनाना सीखेंगे। बहुत बार ऐसा होता है कि सेंटेंस एरर में इन वर्ड्स का यूज होता है और स्टूडेंट्स इनको प्लूरल या singular रूप में यूज करने में गलती करता है। तो इस वीडियो को पूरा देखिए और समझने की कोशिश कीजिए। compound noun को प्लूरल बनाते वक्त आपको बस एक बात का ध्यान रखना है कि compound noun में जो भी मेन वर्ड होता है उसके साथ एस लगाकर हम उसको प्लूरल बनाते हैं, ना कि और दूसरे वर्ड्स के साथ। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहला वर्ड है commander in chief. Commander in chief का मतलब क्या होता है? प्रधान सेनापति। अगर इसको हम प्लूरल बनाएंगे तो हम कमांडर के साथ एस लगाएंगे तो क्या हो जाएगा? कमांडर्स इन चीफ। क्या हो जाएगा? Commanders in chief. Next word है पासर बाय। पासर बाय का मतलब होता है पथिक, तो यहाँ पे हम पासर के साथ लगाएंगे एस तो हो जाएगा पासर्स बाय। नेक्स्ट वर्ड है son in law. Son in law का मतलब होता है दामाद, तो यहाँ पे सन के साथ लगाएंगे sons in law. Daughter in law पुत्रवधु, daughters in law. Brother in law बहनोई, brothers in law. Father in law ससुर, fathers in law. Mother in law सास, mothers in law. Sister in law साली, sisters in law. Step mother सौतेली माँ, स्टेप मदर्स, यहाँ पे मदर के साथ लगेगा एस। स्टेप फादर सौतेला पिता, स्टेप फादर्स। स्टेप ब्रदर सौतेला भाई, स्टेप ब्रदर्स। स्टेप सिस्टर सौतेली बहन, स्टेप सिस्टर्स। स्टेप सन सौतेला बेटा, स्टेप सन्स। स्टेप डॉटर सौतेली बेटी, step daughters. Looker on, looker on का मतलब होता है दर्शक, तो यहाँ पे लुकर के साथ लगेगा, क्या हो जाएगा? Lookers on, lookers on. Hanger on, hanger on का मतलब होता है अनुचर, दास जिसको आप लोग बोलते हो। हैंगर्स ऑन हो जाएगा यहाँ पे, हैंगर के साथ लगेगा S, hangers on. Maid servant नौकरानी, यहाँ पे सर्वेंट के साथ लगेगा एस, मेड सर्वेंट्स हो जाएगा। Coat of mail, coat of mail का मतलब क्या होता है? कवच, यहाँ पे कोट के साथ लगेगा, कोट्स ऑफ मेल हो जाएगा। कोर्ट मार्शल, कोर्ट मार्शल का मतलब क्या होता है? सैनिक न्यायालय, फौजी अदालत जिसको आप लोग बोलते हो। तो यहाँ पे कोर्ट मार्शल में कोर्ट के साथ लगेगा, courts martial, courts martial. Knight errant, knight errant का मतलब होता है शूरवीर, तो यहाँ पे नाइट के साथ लगेगा, नाइट्स इरेंट हो जाएगा, क्या हो जाएगा? Knights errant. मेजर जनरल सैन्य दल का अध्यक्ष, तो यहाँ पे लग जाएगा जनरल के साथ एस, मेजर जनरल्स, क्या हो जाएगा? Major generals. स्पेंडथ्रिफ्ट, स्पेंडथ्रिफ्ट का मतलब क्या होता है? मुक्त हस्त, धन उड़ाने वाला जिसको आप लोग बोलते हैं, तो यहाँ पे हो जाएगा थ्रिफ्ट के साथ एस लगेगा, स्पेंडथ्रिफ्ट्स, क्या हो जाएगा? Spendthrifts. Pick pocket, pick pocket का मतलब क्या होता है? पॉकेट मार, तो यहाँ पे पॉकेट के साथ एस लग जाएगा, पिक पॉकेट्स, क्या हो जाएगा? Pick pockets.
पिक पर्स, पिक पर्स का मतलब क्या होता है कि दूसरे के रुपये पैसे का पर्स उठाने वाला, दूसरे के रुपये पैसे की थैली चुराने वाला भी इसको बोल सकते हैं। तो इसका हो जाएगा पिक पर्सेज, पर्स के साथ लगेगा एस, पिक पर्सेज। तो दोस्तों ये थे कुछ इंपॉर्टेंट compound noun जिनको आप लोगों ने प्लूरल बनाना सीखा। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इसको अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिएगा। और अगर हमारे चैनल पे कोई नया आया है तो प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो के नोटिफिकेशन का पता चल सके। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच, जय हिंद।